तो हेलो Namaskar दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल be tech में। और दोस्तों जो आज आपके लिए वीडियो लाया हूँ उसमें मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो Poco F two है उसमें क्या स्पेसिफिकेशन स्मार्टफोन में देखने को मिलेगी। तो दोस्तों जो Poco F two है वो मतलब कि जो पोको स्मार्टफोन का एक आएगा मॉडल। तो दोस्तों जो पोको स्मार्टफोन है वो Xiaomi का एक सब ब्रांड है। तो दोस्तों अगर आप बात करें जैसे कि Xiaomi ने हाल ही में के ट्वेंटी Pro और के ट्वेंटी लॉन्च किया है, तो दोस्तों इसमें से कोई ना कोई मतलब की सीरीज़ आपको देखने को मिल सकती है Poco F two में। तो दोस्तों Poco F two में बेसिकली पोको जो लाने की कोशिश करेगा तो दोस्तों वो पोको का जो अगर मॉडल देखें तो के ट्वेंटी Pro की तरह हो सकता है, क्योंकि दोस्तों जो के ट्वेंटी Pro है वो फ्लैगशिप किलर है और दोस्तों जो पोको स्मार्टफोन होता है वो इस टाइप के स्मार्टफोन्स बनाता है जो कि एक फ्लैगशिप किलर कैटेगरी में आते हैं। तो दोस्तों मोस्ट ऑफ और र्यूमर रिज्यूमर्स और Rumers जो भी होता है वो बता रहे कि जो पोको का जो स्मार्टफोन होगा वो के ट्वेंटी Pro की तरह आएगा। तो दोस्तों अगर बात करें कि जो मेरी एक्सपेक्टेशंस थी पोको के पोको के जो एफ टू से थी वो क्या थी, तो दोस्तों जो पोको के एफ टू से मेरी मेरी एक्सपेक्टेशंस ऐसी थी कि उसमें फाइव जी देखने को मिलेगा, क्यों दोस्तों five G most of world में अभी तक नहीं आया है। तो मैंने सोचा था कि जो Poco F two होगा तो उसमें कुछ ऐसा हो सकता है कि जो फाइव जी है उससे लॉन्च किया जाए स्मार्टफोन को, क्योंकि दोस्तों अभी तक तो काफ़ी टाइम है फाइव जी आने में, लगभग सितंबर या फिर अगस्त के बाद ही आपको फाइव जी देखने को मिलेगा। तो दोस्तों फाइव जी तो अगर जल्दी आएगा स्मार्टफोन तो फाइव जी आना मुश्किल है, तो लेकिन दोस्तों जो Poco एफ थ्री उसमें डेफिनेटली आपको फाइव जी देखने को मिलेगा, क्योंकि दोस्तों Poco F two अभी लॉन्च हो सकता है इंडिया में, बहुत जल्दी लॉन्च हो सकता है इंडिया में, क्योंकि दोस्तों जो पोको के ट्वेंटी है वो चाइना में लॉन्च हुआ है और दोस्तों उसी को मतलब कि बदल कर पोको के स्मार्टफोन के रूप में देखने को मिल सकता है। अब अगर पोको के स्मार्टफोन में ऐसी स्पेसिफिकेशंस देखने को मिले तो काफ़ी बेहतरीन स्मार्टफोन हो सकता है, काफ़ी बेस्ट हो सकता है। उसके प्राइस के ऊपर डिपेंडेंट होगा कि स्मार्टफोन किस तरह से देखने को मिलेगा, क्योंकि अगर बात की जाए जो के ट्वेंटी Pro की जो प्राइस है अगर इंडियन करेंसी में उसको कन्वर्ट करें तो वो ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी या फिर थर्टी थाउजेंड तक आपको देखने को मिल सकती है। ट्वेंटी सेवन या थर्टी थाउजेंड के बीच में अगर स्मार्टफोन देखने को मिले तो बेस्ट स्मार्टफोन इसको कहा जा सकता है। क्योंकि अगर इसका कंपटीशन आप देखिए, जैसे कि मैंने पहले भी वीडियो में बताया था कि वन प्लस काफ़ी दूर चला गया है उसके प्राइस के अकॉर्डिंग, और दोस्तों जो अगर बात की जाए कि पोको स्मार्टफोन में क्या कमी थी जो एफ वन पोको स्मार्टफोन का था, तो दोस्तों उसमें आपको प्लास्टिक बैग देखने को मिलती थी, लेकिन इसमें ग्लास बैग देखने को मिलेगी। और दोस्तों इंडिया में भी इसी तरह से ग्लास बैग देखने को मिली तो बहुत ही बड़ी बात हो जाएगी और काफ़ी लोग इसकी ओर और काफ़ी लोग इसको लेने की ओर बढ़ जाएंगे। दोस्तों अगर बात की जाए जैसे कि तो मार्केट में क्या इंडिया मार्केट में एग्जिस्ट कर पाएगा, तो दोस्तों इंडियन मार्केट में बहुत ही अच्छे से बिक सकता है। तो बात आएगी प्राइसिंग की, और दोस्तों प्राइसिंग अच्छा रहा तो इंडियन मार्केट में स्मार्टफोन बहुत ही बड़ा बिक सकता है। अब जब मतलब कि इस टाइप के स्मार्टफोन आएंगे तो जो वन प्लस सेवन है और जो वन प्लस सेवन टी है तो उसके लिए, और जो वन प्लस सेवन है उसके लिए काफ़ी बड़ी चुनौती देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों इस टाइप के स्मार्टफोन Xiaomi India में लाए तो काफ़ी बड़े कंपटीशन क्रिएट हो सकता है। और Rumers की माने तो Poco F two के नाम से ये स्मार्टफोन आ सकता है। तो दोस्तों काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगा देखना कि किस तरह से स्मार्टफोन इंडियन मार्केट में आएगा। और दोस्तों रिलीजिंग डेट अभी तक फिक्स नहीं हुई है, लेकिन दोस्तों जो के ट्वेंटी और के ट्वेंटी Pro है वो दो स्मार्टफोन थे। अब देखना यह होगा कि इंडिया में क्या पोको के दो स्मार्टफोन हो सकते हैं। अगर दोस्तों दो स्मार्टफोन होंगे तो काफ़ी अलग या फिर काफ़ी मजबूत स्थिति में आ सकता है स्मार्टफोन मार्केट इंडिया में पोको के लिए भी, जो कि एक अपग्रेडेशन के रूप में देखने को मिल सकता है। क्योंकि दोस्तों जो इसमें प्रोसेसर है वो भी बिल्कुल लेटेस्ट यूज़ किया गया है और जो बिल्कुल लेटेस्ट प्रोसेसर है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग डेफिनेटली होगा और फ्लैगशिप प्रोसेसर है ऊपर से, तो काफ़ी ज़्यादा स्मार्टफोन बेस्ट होगा यूज़ करने में भी। और दोस्तों इंडिया में अगर इस प्राइस पे ये आ जाता है तो डेफिनेटली एक मार्केट कैप्चर करेगा ही करेगा। और दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट बात देखा जाएगा कि कैमरा किस तरह से ऑप्टिमाइज्ड है, पोको में अगर आएगा तो किस तरह से ऑप्टिमाइज्ड होगा। तो दोस्तों वही बात देखने को रहेगी। दोस्तों जो छोटी छोटी गलतियां अगर वो उससे बचे तो जो स्मार्टफोन है वो बेस्ट है। तो दोस्तों इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहे मेरे चैनल be tech में आपको ऐसी वीडियो लाता रहूँगा। अगर दोस्तों आपको मेरी वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद जय भारत दोस्तों।